Hello and welcome back friends, आप देख रहे हैं Study Moment YouTube channel. आज इस वीडियो में बात करेंगे विभिन्न देशों के राष्ट्रीय खेल से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उसके बारे में, साथ साथ एक्स्ट्रा फैक्ट भी डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रह सकते हैं। सो वीडियो को लास्ट तक ध्यान से जरूर देखिएगा। साथ में ये भी डिस्कस करेंगे कि किस खेल में कितने प्लेयर्स होते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर और साथ में नोटिफिकेशन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं डेली सुबह में करेंट अफेयर्स का वीडियो अपलोड करता हूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास टाइम टू टाइम मिलता रहे। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर आप इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं एग्जाम टाइम रिवीजन करने के लिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर टेलीग्राम पर आप जाकर सर्च कर सकते हैं Study Moment और वहां से जाकर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर ले। वहां पे हर रोज़ आपको सुबह में करेंट अफेयर्स का पीडीएफ और जितने भी एक्स्ट्रा वीडियो आता है उसका पीडीएफ टाइम टू टाइम डाला जाता है। तो चलिए क्वेश्चन को देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेपाल का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो जाएगा फुटबॉल। अब बात करते हैं फुटबॉल में प्लेयर्स की संख्या यानी खिलाड़ी की संख्या कितना होता है, तो ग्यारह होता है, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। अब बात करते हैं एक्स्ट्रा फैक्ट के बारे में, तो क्रिकेट, क्रिकेट, हॉकी और फुटबॉल, क्रिकेट, हॉकी और फुटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या ग्यारह होता है, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। क्रिकेट, हॉकी और फुटबॉल में तीनों खेल में खिलाड़ियों की संख्या ग्यारह होता है। अब नेपाल के बारे में चर्चा करते हैं। नेपाल का राजधानी है काठमांडू, काठमांडू, ठीक है ना, काठमांडू यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ पे काठमांडू। और बात करते हैं इसके प्रधानमंत्री के बारे में। नेपाल का प्रधानमंत्री कौन है? तो केपी ओली है, केपी ओली, ठीक है, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अमेरिका का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बेसबॉल। अमेरिका का राष्ट्रीय खेल बेसबॉल है। अब बात करते हैं बेसबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितना होता है, तो बेसबॉल में खिलाड़ियों की संख्या नाइन होता है, यानी नौ होता है, ठीक है। अब बात करते हैं अमेरिका के राजधानी कहाँ पे है, तो वाशिंगटन डीसी में है, वाशिंगटन डीसी में, ठीक है, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। यहाँ के राष्ट्रपति कौन है? अमेरिका का राष्ट्रपति कौन है? तो डोनाल्ड ट्रंप है, ये सभी को पता होगा, डोनाल्ड ट्रंप, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका, चीन का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो जाएगा टेबल टेनिस। चीन का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो टेबल टेनिस है। इसमें खिलाड़ियों की संख्या कितना होता है? तो एक या दो, ऑप्शन में इस तरह से रहेगा, एक या दो, ठीक है, इसी तरह से ऑप्शन में रहेगा, या फिर जहां एक रहेगा वहां दो नहीं रहेगा, जहां दो रहेगा ऑप्शन में वहां पे एक नहीं रहेगा, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। अब बात करते हैं चीन के बारे में, तो चीन की राजधानी है बीजिंग, चीन की राजधानी है बीजिंग, ठीक है। बात करते हैं चीन के राष्ट्रपति के बारे में, तो शी जिनपिंग है, शी जिनपिंग, ठीक है, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है आपका, कनाडा का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो कनाडा का राष्ट्रीय खेल आइस हॉकी है, जिसको लेक्रॉस भी बोला जाता है, इसलिए मैं ब्रैकेट में टाइप करवा दिया था लेक्रॉस। ठीक है, कहीं कहीं एग्जाम में देखने को ये भी मिलेगा आइस हॉकी के जगह पे लेक्रॉस भी रह सकता है, इसलिए मैं ये टाइप करवा दिया था। ठीक है, कनाडा का राष्ट्रीय खेल आइस हॉकी या फिर लेक्रॉस। ठीक है, अब बात करते हैं इसमें खिलाड़ी की संख्या कितना होता है। तो इसमें टोटल खिलाड़ी की संख्या टोटल खिलाड़ी की संख्या बाईस होता है। ठीक है, लेकिन मैदान में छः प्लेयर्स ही आते हैं, लेकिन फील्ड में फील्ड में सिक्स प्लेयर्स ही आते हैं, रहते हैं। ठीक है ना, सिक्स प्लेयर्स ही रहते हैं फील्ड में। ठीक है, और टोटल बाईस होता है आइस हॉकी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अब बात करते हैं यहाँ के कनाडा की राजधानी के बारे में अभी चर्चा नहीं की है। कनाडा की राजधानी है ओटावा। ठीक है ना, कनाडा की राजधानी कहाँ पे है? ओटावा। अब बात करते हैं यहाँ के प्रधानमंत्री के बारे में। कनाडा का प्रधानमंत्री कौन है? तो जस्टिन ट्रूडो, जस्टिन ट्रूडो। ठीक है, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव पे चर्चा करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, भूटान का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा तीरंदाजी या फिर निशानेबाजी भी कह सकते हैं इस तरह से। ठीक है ना, भूटान का राष्ट्रीय खेल तीरंदाजी या निशानेबाजी। ठीक है, अब बात करते हैं भूटान की राजधानी कहाँ पे है। तो भूटान की राजधानी है थिम्पू। भूटान की राजधानी है थिम्पू। बात करते हैं भूटान के राष्ट्रपति के बारे में, तो जिग्मे जिग्मे खेसर। ठीक है ना, जिग्मे खेसर। भूटान के राष्ट्रपति कौन है? तो जिग्मे खेसर है, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, स्कॉटलैंड का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा rugby football. Rugby football Scotland का राष्ट्रीय खेल है। अब बात करते हैं इसमें खिलाड़ियों की संख्या कितना होता है, तो खिलाड़ियों की संख्या इसमें पंद्रह होता है। ठीक है, अब बात करते हैं स्कॉटलैंड के राजधानी के बारे में, तो राजधानी इसका है एडिनबर्ग। ठीक है ना, एडिनबर्ग इसका राजधानी है स्कॉटलैंड का। ठीक है, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका, भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो ये जानना बहुत ज़रूरी है, सभी को पता भी होगा, फील्ड हॉकी। भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो फील्ड हॉकी है। इसमें खिलाड़ियों की संख्या कितना होता है? तो ग्यारह होता है। देखिए आइस हॉकी जो है वो कनाडा का राष्ट्रीय खेल है, लेकिन फील्ड हॉकी वो अपने भारत का राष्ट्रीय खेल है, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। खिलाड़ी यानी प्लेयर्स की संख्या भी डिफरेंट होता है। फील्ड हॉकी में ग्यारह होता है और आइस हॉकी में टोटल बाईस होते हैं, जबकि प्लेयर्स सिक्स मैदान में आते हैं। वो आइस हॉकी की बात है, ठीक है, लेकिन फील्ड हॉकी में ग्यारह ही होते हैं। भारत का राजधानी तो सभी को पता है, नई दिल्ली है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी सभी को पता है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ये सभी को पता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है आपका, तुर्की का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा कुश्ती। तुर्की का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो तुर्की तुर्की का राष्ट्रीय खेल कुश्ती है। ठीक है, बात करते हैं प्लेयर्स की संख्या, तो इसमें प्लेयर्स की संख्या दो होता है। ठीक है, आप कुश्ती देखे भी होंगे। ठीक है, जैसे रोमन रेंस वगैरह जो है वो फाइटिंग करता है, इस तरह से कुश्ती होता है, आप देखते होंगे। ठीक है ना, देखिए अब बात करते हैं तुर्की की राजधानी के बारे में, तो तुर्की की राजधानी है अंकारा, ठीक है, तुर्की की राजधानी है अंकारा। अब बात करते हैं तुर्की का राष्ट्रपति के बारे में, तो तुर्की का राष्ट्रपति है Recep Tayyip, Recep Tayyip Erdogan, Recep Tayyip Erdogan, ठीक है, इर्दुगान, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, पाकिस्तान का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो पाकिस्तान का राष्ट्रीय खेल भी हॉकी है, जो अपने भारत देश का है, ठीक है ना, क्योंकि ये पड़ोसी देश भी है, भारत, भारत का पड़ोसी देश भी है पाकिस्तान, तो भारत का भी हॉकी है, पाकिस्तान का भी हॉकी है। खिलाड़ियों की संख्या ग्यारह है, ये तो आपको पता है। पाकिस्तान का राजधानी है इस्लामाबाद, इस्लामाबाद। यहाँ के प्रधानमंत्री के बारे में चर्चा करते हैं तो इमरान खान। प्रधानमंत्री कौन है पाकिस्तान का? तो इमरान खान है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है आपका, इंग्लैंड या ऑस्ट्रेलिया का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्रिकेट। इंग्लैंड का भी देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी बन सकता था, मैं दो क्वेश्चन भी टाइप करवा सकता था, लेकिन एक ही क्वेश्चन में दो भी आ गए, दो क्वेश्चन आ गए हैं। जैसे इंग्लैंड का भी राष्ट्रीय खेल क्रिकेट है और ऑस्ट्रेलिया का भी राष्ट्रीय खेल क्रिकेट है, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। क्रिकेट में प्लेयर्स की संख्या यानी खिलाड़ी की संख्या कितना होता है? तो ग्यारह होता है। फुटबॉल में, हॉकी में और क्रिकेट में खिलाड़ियों की संख्या ग्यारह होता है, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था जो कि खेल से रिलेटेड था, विभिन्न देशों के राष्ट्रीय खेल, साथ साथ एक्स्ट्रा फैक्ट भी डिस्कस किए हैं। वीडियो आपको कैसा लगा है आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, आपका एक लाइक एक कमेंट ही हमें मोटिवेट करता है अच्छे अच्छे इंपॉर्टेंट टॉपिक वाइज एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वीडियो बनाने के लिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.